स्वागत आपका इस वक्त हमें स्वीप्री में जहां पर आपको मालूम मोगा कि एक मामला आया था एक मुद्दा था कि छोटे से मासूम बच्चे तीन वर्स का बच्चा था उसकी आखों से किरा नकाल गया यहां के डॉक्टर साब हैं ग्रीश चत्रवेडी उनकुलवार नक पुरारोप उनी पर सुफ देता है लेकर हमारे साथ में ग्रीश चत्रवेडी हैं उनसे पूछेंगे कि आदवासी बच्चल तीन वर्स का बच्चा था उसकी आखों से कीला नकालना कैसे कीला निकाला उन्होंने और कीला गया भी कैसे पहले तो आपका सिट्टी प्रवाया दे रहा हूं कई जगे काम करके चुका हूं साथ वाउत में सब जगे जैसे कि आपने आप चर्चाओं में हैं सीपरी में और नेट्र विश्यक तो आप अब इन्मामला है कि छोटा सा बच्चा मासुन बच्चा तीन बरस का बच्चा था अब बच्चा यतना सबागे मेरे को दिया तीन साल का बच्चा था चौबिस घंटे से पीडित था परिशान था आँक बहुत ज्यादा सूजी हुई थी परिजन पूरी स्ट्री नहीं दे पा रहे थे और पहली बार में मुझे यह समझ में नहीं आया था कि किराहा कारण है आँक इतनी क्यों दिखाई थी और वो बार बार अंदर बाहर हो रहा था वंजर मेरे लिए बड़ा सेहरन पैदा करने वाला था मैं डर गया उसको देखके वो कीड़ा जैसे अंदर बाहर हो रहा था और बच्चा चिला रहा था बच्चा जब रूता है तो आंखें बंद कर लेता है तो पूर्ण बेहोशी के स्थिति में लाएं क्योंकि पूर्ण बेहोशी के लिए कम से कम 6 गंटे पानी भी नहीं पीना चाहिए तो बच्चा जब आया था तो खाई पी एकी पोजीशन में था और 6 गंटे में उसको दर्द से तलबता हुआ नहीं देख सकता था तो मैंने लोकल में करने की सोची सारी तैयारियां की ओटी स्टाफ को रेटी रखा ओटी को तैयार किया अंदर लिया बच्चे को जब देखा तो वो कीले ने आख में आसू की नली और आख के बीच में टनल बना ली थी और वो उसी में अंदर बाहर हो रहा था खुन पी रहा तो मेरे को करीब 13-15 मिनिट का इंतजार करना पड़ा कि वो कब बाहर आए और मैं कब उसको पकड़ के निकालूं तो जैसे ही उसने अपने गर्दन बाहर की इतने इंतजार के बाद मैंने उसको गर्दन से पकड़ा और बाहर निकाल लिया और यह इश्वरी कर पा रही कि जगे नहीं थी गुण्जाइश नहीं थी और अब बच्चा ठीक है आपको जैसे लाको दर्सक देख रहे हैं तो उनको आप क्या संदिश देना चाहूँगा यह कहना चाहूंगा कि एक तो बारिशों का मौसा में अपने छोटे बच्चों पे ध्यान दें जमीन पे नस्व देना बच्चों को पशू जहाँ पे हैं उस जगें से दूर रखे और फसल के एरिया में किवल बड़े लोग काम करें जहां पर भी फसलों में केयले लगें मौन बच्चों को दूरी और किसी बीचिज को आज ratios लाओ बौत फैला हूँआ है आई फ्लू से उसको संदत करके कि आई फ्लू होगा तीन दिन में ठीक हो जाएगा अगर कोई भी परिशानी है तो तुरंत रॉक्टर को देखाए बहुत पधने बाद अमस्का थांक्यू एक देखा आपने कि हमारे साथ में ग्रीश चत्रुबेदी जो नेत्र विसी सर्गें सीपरीम है वो हमारे साथ में ज लिए चला गया जोस्काइं भी बटका होगा उनको किसी ने जानकारी दी होगी कि आप इनके पास जाईए तुम्हां पर आया वासा लगाकर बैक्ति आता है लेकिन अब बैक्ति नहीं डॉक्टर भगवान का रूप होते हैं इन्हीं पर बैक्ति आरो प्रतरुफ लगाता ह अब आप इसा करते हैं तो तीन साल के मासून बच्चे की अपनी जान जोखी में डालके बच्चे का और शेत किया ना कुछ किया जाना बच्चे को जाना दर्दी नहीं हुआ उस प्रेश नकालने से अब आनुवा लगा सकते हैं आप अमको कमेंट बॉक्स में आप कमेंट म हमारे साथ में जोड़े हुए थे और बने रहें आप सीटी अपिटिकर साथ क्यान में रिसी को समय के साथ